Elite Study platform पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की जो कोचिंग की हमारी सीरीज चली है, लेक्चर नंबर छः है, जिसका टॉपिक रहेगा इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। बहुत महत्वपूर्ण विषय है और इस चैप्टर में से आपको दो से तीन प्रश्न आने की संभावना जताई जा सकती है। तो आइए समझते हैं कंप्यूटर में इनपुटिंग और आउटपुट डिवाइसेस का रोल क्या होता है। देखिए, इनपुट इन आप ऐसे जनरली भी आपने इंग्लिश में पढ़ा होगा, इनकी जो मीनिंग ली जाती है वो में के लिए ली जाती है। पुट का मतलब होता है पुटिंग करना कहीं पे, ठीक है। तो इनपुट मीन्स ऐसे डिवाइसेस जिनकी हेल्प से आप कंप्यूटर में क्या करते हैं, डाटा की इनपुटिंग करवाते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, इनपुटिंग कहा जाता है। उदाहरण के तौर पे आपके पास कीबोर्ड है, स्कैनर है, कैमरा है, जॉयस्टिक है, माइक्रोफोन है, ये सारे के सारे कंसीडर किए जाते हैं इनपुटिंग डिवाइस में। इसी तरह से यदि हम बात करें आउटपुट डिवाइसेस की, तो जो प्रोसेस्ड रिजल्ट होता है इनफॉर्म इनपुट डिवाइसेस का, उसे आउटपुट कहा जाता है। आउटपुट मतलब जो कंप्यूटर का प्रोसेस्ड होकर डाटा बाहर निकलता है। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल आप लोग ले सकते हैं, जैसे आपका जो मॉनिटर है उसकी जो स्क्रीन पे डाटा आप देखते हैं, या आपकी एलसीडी है, वो क्या है, वो आपका एक आउटपुट है। देखिए यहाँ से याद रखिएगा, जो आउटपुट है दो तरह से आपके सामने आता है, एक सॉफ्ट कॉपी में आता है और एक हार्ड कॉपी में आता है। सॉफ्ट कॉपी का डाटा वह डाटा होता है जो कि आपके कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले होता है, और हार्ड कॉपी में जो डाटा होता है वो प्रिंटेड फॉर्म में आता है, उसके लिए आपको प्रिंटर का इस्तेमाल करना पड़ता है। देखिए नीचे डायग्राम में भी ये समझाया गया है कि इनपुट डिवाइसेस है, उसको देखिए सीपीयू एंड मेमोरी में जो भी उसकी प्रोसेसिंग होनी है वो यहीं पे होगी, और उसके बाद जो हमारे सामने डिस्प्ले होता है उसे क्या कहा जाता है, आउटपुट डिवाइस कहा जाता है। अब हम एक एक करके पढ़ेंगे ये कि जितने भी इनपुटिंग डिवाइसेस है, आउटपुट डिवाइसेस है, इनके काइंड्स के बारे में पढ़ेंगे। और उसके बाद हम, आपको पता है जो हमारी पढ़ने की यहाँ पे मेथड है उसमें हम अडॉप्ट करते हैं। उसके बाद हम आगे जाएंगे तो एब्रीविएशन पढ़ेंगे चैप्टर के, फिर सिंगल लाइनर्स, फिर एमसीक्यू, चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले आ गया हमारे पास कीबोर्ड। तो कीबोर्ड तो काफ़ी पॉपुलर इनपुट डिवाइसेस माना जाता है। यहाँ से देखिए आपको याद रखना है, अल्फ़ाबेट्स होते हैं इसमें ए से लेकर जेड तक होते हैं, जो कि कैपिटल और स्मॉल दोनों में हम उसका इस्तेमाल करते हैं। कैपिटल के करने के लिए शिफ्ट की का इस्तेमाल किया जाता है। न्यूमेरिकल पैड होता है जीरो से नाइन तक, डिफरेंट तरह के सिंबल्स होते हैं। फंक्शन कीज़ होती है एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक। स्पेशल कीज़ होती है जैसे आपके पास कैप्स है, शिफ्ट है, कंट्रोल है, एल्ट है, एटसेट्रा है। ये चीज़ें आपको याद रखनी होगी। कीबोर्ड के ऊपर एक बार अपनी नज़र घुमा लीजिएगा। आपसे पूछा जा सकता है किसी प्रश्न में कि फंक्शन की कौन कौन सी होती है, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व कीज़ को क्या कहा जाता है। यहाँ से भी प्रश्न जरूर आएगा, जिस तरह का सिलेबस इस बार इन्होंने मेंशन किया है। उसके बाद दूसरा सबसे पॉपुलर डिवाइस है हमारे पास माउस। देखिए माउस भी काफ़ी पॉपुलर होता है, जिसके ऊपर आपको देखा पॉइंटर्स लगा होता है, इसी से सारा का सारा काम किया जाता है कंप्यूटर्स का। तो there are three kinds of mouse, mechanical mouse होते हैं, ऑप्टिकल मैकेनिकल माउस होते हैं और ऑप्टिकल माउस होते हैं। आज की डेट में जो सबसे पॉपुलर माउस है जिसका हम यूज़ करते हैं ऑप्टिकल माउस होते हैं। उसके नीचे से एक लेजर लाइट निकलती है, उसे ऑप्टिकल माउस कहते हैं। ये भी आपने याद रखना है। देखिए स्कैनर भी काफ़ी पॉपुलर इनपुटिंग डिवाइस है। स्कैनर की हेल्प से हम किसी भी जो हमारे पास हार्ड कॉपी के फॉर्म में डाटा है, यदि आपने उसको सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करना है तो आप स्कैनर की हेल्प से करते हैं। आप लोग याद रखिएगा, दो तरह के पॉपुलर स्कैनर्स हम यहाँ पे बात करेंगे, फ्लैट बेड स्कैनर है और हैंड हेल्ड स्कैनर है। ठीक है जी, फ्लैट बेड होता है जिसे आप ऊपर से उठाकर करेंगे, और हैंड हेल्ड होता है जैसे आपने पोस्ट ऑफिस में देखा होगा, जब आप रजिस्ट्री करवाते हैं किसी चीज़ की तो वहाँ पे जो बार कोड है उसके लिए जो यूज़ करते हैं हैंडल, जिसे हाथ से आसानी से पकड़ा जा सकता है। उसके बाद आगे बात करेंगे next one is digital camera. देखिए आजकल डिजिटल कैमरा तो बहुत ही पॉपुलर हुआ है, जिसके आप डिफरेंट तरह के फोटोग्राफ्स आप कैप्चर कर सकते हो, तो इसे भी हम कंसीडर करते हैं जो ये डिजिटल कैमरा है इनपुट डिवाइसेस के लिए। माइक्रोफोन है, जॉयस्टिक है। देखिए माइक्रोफोन तो आपको पता ही है, जॉयस्टिक के ऊपर बात करते हैं। देखिए जॉयस्टिक जैसे हम बात करें, joystick is a pointing device often used for playing games. Games खेलने के लिए जॉयस्टिक का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत बार प्रश्न एग्जाम में पहले भी पूछा जा सकता है, आप इस प्रश्न को इंपॉर्टेंट कैटेगरी में रखिएगा। और देखिए जॉयस्टिक जैसे आ, अभी तो काफ़ी टेक्नोलॉजी आगे बढ़ चुकी बढ़ चुकी है। गेम सेक्टर की ही बात करें तो पहले जब इतना ज़्यादा टेक्नोलॉजी एडवांस नहीं थी तो उस समय भी क्या किया, जॉयस्टिक का गेम के इस तरह के खेलने के लिए बहुत वाइडली, बहुत पॉपुलरली इसका इस्तेमाल किया जाता था। आगे देखिए यहाँ पे एम आई सी आर, तो M I C R stand for magnetic ink character recognition है, और उसके बाद है O M R stand for optical mark reader, next one is O C R stand for optical character readers. ये एब्रीवेशंस आपने याद रखनी है, डिफरेंट तरह का इनका इस्तेमाल होता है, ठीक है। ये आगे आपको यहाँ पे देखिए नीचे इनको एब्रीवेट भी किया गया है, ओ एम आर है, आप इसको यहाँ से थोड़ा सा खुद पढ़ लीजिएगा, कोई डिफिकल्ट नहीं है। देखिए आजकल जितने भी आपके एग्जाम्स होते हैं ओ एम आर सीट के ऊपर होते हैं, उनको वो सीट्स को डाल दिया जाता है उस, और उसके बाद उसका क्या होता है, जो ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन होती है उसको रिकॉग्नाइज करती है और जो भी आपका रिजल्ट होता है वो आपके सामने आ जाता है, ठीक है जी। तो उसके बाद जो एम एम आई सी आर है, बैंकिंग में काफ़ी वाइडली इसका इस्तेमाल किया जाता है। Next one is graphic tablet है, ये भी इनपुटिंग डिवाइस में कंसीडर की जाती है। लाइट पेन है, विजुअल इनपुट सिस्टम है, voice input and recognition system है, कार्ड रीडर है, बार कोड रीडर है, ये सारे किस में कंसीडर किए जाते हैं, इनपुट डिवाइसेस में कंसीडर किए जाते हैं। तो ये सारे आपको याद रखने हैं। आपको ऐसे प्रश्न पूछा जा सकता है which one of the following is not consider as a input device, तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में होनी चाहिए। Next one is output device. जैसे आपको मैंने पहले भी कहा कि आउटपुट डिवाइस आपको दो तरह से मिलता है, सॉफ्ट कॉपी की फॉर्म में जो आप अपने कंप्यूटर की स्क्रीन में देखते हैं और हार्ड कॉपी की फॉर्म में जो आपको प्रिंटेड करके मिलता है। तो आइए डिस्कस करते हैं इस आ, सब टॉपिक में कि कौन कौन से पॉपुलर आउटपुट डिवाइसेस है। आ, जैसे पहला है हमारे पास मॉनिटर। देखिए आजकल मॉनिटर भी रिप्लेस हो गया, उसकी जगह पे एलसीडी का इस्तेमाल हो रहा है। काफ़ी प्रॉपरली दी हम बात करें तो ये मॉनिटर चल रहे हैं, आज मॉनिटर नहीं चल रहे अब तो एलसीडी चलते हैं, ठीक है जी। तो मॉनिटर पे क्या होता था कि सीआरटी कैथोड रे ट्यूब लगी होती जिससे पूरा का पूरा डिस्प्ले करवाया जाता था। लेकिन वर्तमान में ज़माना बदल गया है, अब टीएफटी आ गई है, एलसीडी आ गई है, ठीक है जी। तो थिन फिल्म ट्रांजिस्टर टीएफटी की फुल फॉर्म होती है और एलसीडी की है लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। याद रखिएगा, थोड़ा थोड़ा आपको टच करना है क्योंकि ज़्यादा डीप आपको नहीं जाना है। जो हमारी जजमेंट है, जो हमने आपका सिलेबस अभी तक पढ़ा है, एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, आपको हमेशा याद रखना है जो आपका सिलेबस है जिसमें कहा गया है computer science I P I T E S की जो ये एजुकेशन है, इसी आधार पे आपका पेपर होने वाला है। लेकिन इतना लाइटली भी इसे नहीं लेंगे और इतना एडवांस भी नहीं लेंगे कि आपकी तैयारी में कोई विघ्न पड़े। हम इसको एक बिल्कुल कैलकुलेटेड रूप से तैयारी करने का यहाँ पे एक प्रयास कर रहे हैं।
उसके बाद आगे है visual display unit. The most popular input output device is the visual display unit, जिसे बीडीयू कहा जाता है। उसके बाद प्रिंटर है। देखिए प्रिंटर के बिना तो आई थिंक कंप्यूटर का जो हार्ड कॉपी का अस्तित्व है वो तो नहीं बन पाता। तो आपको समझ आ चुका है कि प्रिंटर का इस्तेमाल सिंपली आपसे कोई पूछ लिया जाए प्रिंटर का काम क्या होता है, प्रिंटर का काम होता है किसी भी डॉक्यूमेंट को, किसी भी इमेज को या किसी भी चीज़ को प्रिंट करने के लिए we can use the printer. दो तरह से प्रिंटर्स होते हैं, डिवाइड किए जाते हैं, याद रखिएगा। इम्पैक्ट प्रिंटर्स होता है और नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर होता है। आगे जाकर के जो इम्पैक्ट प्रिंटर है उसे भी डिवाइड किया जाता है करेक्टर प्रिंटर्स में और लाइन प्रिंटर में। करेक्टर प्रिंटर के भी दो पार्ट होते हैं, डेजी व्हील है और यहाँ पे सेकंड आपको बताया जा रहा है डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। लाइन प्रिंटर की बात करें तो इसमें ड्रम प्रिंटर्स आता है और चेन प्रिंटर्स आता है। देखिए आप कभी वो बुकिंग काउंटर पे जाते होंगे, बस का टिकट लेते होंगे, तो वहाँ पे जो प्रिंटर्स लगे होते हैं किस तरह के होते हैं, उनका ज़्यादा काम नहीं होता, उनको हल्का सा अपना प्रिंट करवाना होता है टिकट के ऊपर, ठीक है जी। तो वहाँ पे काफ़ी प्रॉपरली ये जो इम्पैक्ट प्रिंटर्स है इनका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जिस दुनिया में हम लोग जीते हैं, जिस दुनिया में सबसे ज़्यादा हमें कंप्यूटर से रूबरू होना पड़ता है, उस दुनिया की बात करें तो वहाँ पे नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स का बोलबाला बहुत ज़्यादा रहता है। जैसे हमारे पास लेजर प्रिंटर है, इंकजेट प्रिंटर है और थर्मल प्रिंटर्स है, इनका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होता है। जैसे हमने एम एस वर्ड का पूरा डॉक्यूमेंट्स प्रिंट करना है, या आपने कोई जैसे इंकजेट प्रिंटर्स में क्या होता है, इसमें इंक पड़ती है, लिक्विड इंक पड़ती है, जो ऊपर वाले होते हैं आपके जैसे लेजर प्रिंटर्स, इनमें कॉटरेज के माध्यम से काम करवाया जाता है। ब्रीफली हदन के लिए आपको पता है कि आप इस वेबसाइट पे जाएंगे Elite Study को डॉट इन पे, और वहाँ पे JOA it की किताब तैयार की गई है हमारे प्लेटफॉर्म के द्वारा, जिस किताब में आपको 649 चैप्टर है और उसमें जो नवीनतम कंप्यूटर का सिलेबस है आपका 120 प्रश्नों के उसी आधार पर इस किताब को बनाया गया है। वीडियो के अंत में आपको उस किताब की और भी जानकारी दी जाएंगी, कैसे आप परचेज करेंगे। परचेज करने के लिए आपको जाना पड़ेगा Elite Study को डॉट इन पर, जल्दी से उस किताब को मंगवा लीजिए नवीनतम सिलेबस के आधार पर, काफ़ी बेहतरीन किताब है यदि हम बात करें इस एग्जाम के लिए। तो देखिए फिर यहाँ पे इम्पैक्ट प्रिंटर्स में करेक्टर प्रिंटर्स है, डेजी व्हील प्रिंटर्स है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर्स है। लाइन प्रिंटर की बात करें ड्रम प्रिंटर्स है, चेन प्रिंटर्स है। नॉन इम्पैक्ट प्रिंटर्स में तीन चीज़ें आपको याद रखनी होगी, लेजर प्रिंटर, इंकजेट प्रिंटर्स और फिर उसके बाद थर्मल प्रिंटर्स। अब आगे बढ़ते हैं प्लॉटर। पहले तो आपको समझना होगा ये प्लॉटर्स क्या होता है। उससे पहले इतना समझ लीजिए कि प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है, इतना याद रखिए, ठीक है जी। तो आइए समझते हैं ये प्लॉटर क्या होता है। A plotter is a computer hardware device much like a printer that is used for printing vector image graphics. Plotters are generally used for inputting drawing graphics images such as chart, maps, engineering and, uh, uh, specific applications. Plotters are classified in three categories.
देखिए आपको मैं बता दूं, जैसे प्रिंटर से आप जो काम करवा सकते हैं उसके जो आगे का एडवांस वर्क है, ठीक है, जैसे आपको कोई मैप मैप काफ़ी बड़ा आपको प्रिंटिंग के लिए उस चाहिए, पेपर भी बड़ा चाहिए, उसी तरह का कोई डिवाइस भी चाहिए, ठीक है जी। या इंजीनियरिंग के जो बड़े बड़े मैप मैप्स बनते हैं तो उसके लिए भी किसका इस्तेमाल किया जाता है, प्लॉटर्स का। यदि सरल भाषा में आपने याद रखना है तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि प्लॉटर्स का इस्तेमाल होता है जहाँ पे प्रिंटर अपनी जो उसकी कैपेसिटी है वहाँ पे वो काम नहीं कर पाता, तो उसके आगे किसकी शुरुआत होती है, प्लॉटर्स की होती है। बिग बड़े बड़े डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करने के लिए, बड़ी बड़ी जैसे आपको बताया चार्ट्स, मैप्स, इंजीनियरिंग या स्पेसिफिक कोई आपके पास टास्क है उसको प्रिंट करने के लिए we can use the plotters. तीन तरह के प्लॉटर्स हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। फ्लैट बेड प्रिंटर्स है, ठीक है जी, ड्रम प्लॉटर्स है और इंकजेट प्लॉटर्स है, ठीक है जी। उसके बाद आगे है terminals. It is very popular interactive input output unit. It can be divided into two types, hard copy terminals and soft copy terminals. बस इतना याद रखिए, ज़्यादा आपको यहाँ पे इसमें जाने की जरूरत नहीं है। देखिए हेडफोन्स भी, हेडफोन्स में भी हम इसमें आउटपुट डिवाइस में सबसे बेस्ट एग्जांपल लेंगे तो उसमें आप स्पीकर को कंसीडर कर सकते हैं। देखिए स्पीकर क्या करता है, कंप्यूटर की वॉइस को बाहर निकालता है, तो speaker is also considered as a output devices. आज की डेट में प्रोजेक्टर्स बहुत वाइडली यूज हो रहे हैं। प्रोजेक्टर का काम क्या होता है, जो आपकी इनपुटिंग है उसे प्रोजेक्टर क्या करता है, बड़ा करके डिस्प्ले करता है। जीपीएस है, द ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम है ओरिजिनली। देखिए आगे इसका बताया भी गया है कि ये नेवस्टार जीएसपी, ठीक है, is a satellite based radio navigation system owned by the United States government and operated by the United States Space Force, ठीक है जी। तो इसको जो जीपीएस है कौन मैनेज करता है, यूएसए गवर्नमेंट इसे ऑपरेट करवाती है। साउंड कार्ड है, वीडियो कार्ड है, देखिए इनके बारे में एक लाइन आपने सेल्फ स्टडी कर लेनी है। अब आपको कुछ नहीं करना है, उस बुक पे जाना है जो आपको बताया है, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की किताब है, उसमें से जो चैप्टर की समरी है ये आपको सेल्फ स्टडी में करनी होती है, इसको पढ़ लीजिएगा। यहाँ से जरूर आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे हमने यहाँ पे देखिए बताया भी है, जो इंपॉर्टेंट्स हमारी टीम को लगे वो सारे हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया है। उसके बाद देखिए जो महत्वपूर्ण एब्रीवेशंस है इन्हें भी आप लोग एक बार स्टडी कर लीजिएगा, क्योंकि आपको एब्रीवेशन से भी प्रश्न आने ही है। और उसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कुछ हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे, बाकी आप सेल्फ स्टडी में कर लीजिएगा। In laser printers the text is printed on the paper use dash beams. तो देखिए इसमें लेजर का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे तो आपको प्रश्न बहुत ही सरल लगेंगे क्योंकि यहाँ पे इसकी चार ऑप्शनें नहीं है। अब जो अगला आप स्लाइड देखने जा रहे हैं उसमें आपको क्या मिलेगा, उसमें आपको चार ऑप्शनें भी मिलेगी, तब देखना आपको प्रश्न किस तरह के लगने शुरू होंगे, ठीक है। तो इस तरह से अच्छे से तैयारी करनी है। अब देखिए बढ़ते हैं आगे इसकी तरफ, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू की तरफ। Dot matrix printer prints the prints in the form of, देखिए किट्स में डॉट्स में प्रिंट करते हैं जी, ठीक है, डॉट डॉट करके। जैसे मैंने आपको कहा था कि जो आप बुकिंग काउंटर पे जाते हैं वहाँ पे आप इसका एग्जांपल देख लीजिएगा।
Which of the following connection to the computer is correct for the devices keyboard, mouse and printer respectively. तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। P S two P S two parallel port चलते हैं, ठीक है, इसमें इसका काम किया जाता है। Which one of the following is not an input device. देखिए आ गया प्रश्न यहाँ पे, यदि आपने सही ढंग से चैप्टर पढ़ा होगा तो आप इसका उत्तर कर आपको पता है स्कैनर इनपुट है, माउस इनपुट में है और कीबोर्ड भी क्या है हमारा इनपुट है। प्लॉटर किस में आता है जी, आउटपुट डिवाइसेस में आता है। The most widely used input devices is keyboard है, आपको पहले मैंने सब पहले लाइन में ये चीज़ बताई थी। Which of the following is not an example of hardware. देखिए प्लॉटर से हार्डवेयर है, प्रिंटर्स हार्डवेयर है, सब तीनों चीज़ें आपने देख लिया। इंटरप्रेटर्स हार्डवेयर नहीं है, इसका इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है, आ, जो इंटरप्रेटर्स होता है और दूसरा हमारे पास कंपाइलर होता है, ये लो लेवल लैंग्वेज को हाई लेवल में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। Next one is CD ROM can store data into up to, this is also very important question, याद रखिएगा जो CD ROM है 600 तक का डाटा क्या करती है, फ्लॉपी में हम सेव कर सकते थे। देखिए CD CD ROM की बात यहाँ पे की जा रही है। CD ROM can store data into up to dash of floppy disk, 600 floppy disk के बराबर का डाटा एक CD ROM के अंदर सेव किया जा सकता है। Information that comes from an external sources and is fed into computer software is called, तो उसे इनपुट कहा जाता है जी। Which device contain containing sensors send signal to computer whenever light changes are detected, तो इसे लाइट पेन कहा जाता है, ठीक है जी। तो ये बाकी आपने यहाँ पे सेल्फ स्टडी कर लेनी है और अगले चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है चैप्टर नंबर सात, जिसका नाम है हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। यहाँ से भी आपको दो या तीन प्रश्न जरूर मिलेंगे। तो आइए अब आपको बता दें आपको क्या करना है। आपको अपने ब्राउजर पे जाना है, गूगल पे सर्च करना है Elite Study co dot in और वहाँ पे जाके हमारी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। इस वेबसाइट पर जाइएगा, हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान के लिए हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब है और भी बहुत ही महत्वपूर्ण किताबें इस वेबसाइट पर आपको मिल जाएगी। उन्हें ऑर्डर कीजिए, नियमित रूप से पढ़ते रहिए। सेल्फ स्टडी में बहुत बड़ी ताकत होती है, आपको जरूर आपकी मंजिल की तरफ पहुंचा सकती है। नियमित रूप से अच्छे दोस्त और अच्छी किताबों के साथ में अपनी तैयारी करते रहिए। Thank you very much, keep watching Elite Study YouTube channel.